नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे mulethi ki kheti के बारे में। mulethi ki kheti के बारे में हमसे पूछा था इंस्टाग्राम पर सैंडी रावत ने, और इन्होंने बहुत अच्छी खेती के बारे में पूछा है क्योंकि मुलेठी की खेती में आमदनी बहुत ज्यादा है और खर्चा बहुत कम, लगभग दो ढाई लाख रुपए प्रति एकड़ तक लोग इसमें कमा रहे हैं। खैर, इस खेती के बारे में बताऊं इससे पहले आपसे यही कहूंगा कि सैंडी रावत की तरह आप लोग भी मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों, हम इस वीडियो की शुरुआत करें इससे पहले आप लोग चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को दबा लें और ऑल के ऊपर जरूर क्लिक कर लें। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि मुलेठी के पौधे को लगाने का सबसे सही समय है फरवरी और मार्च का महीना, जुलाई और अगस्त का महीना। कोई भी टाइम में आप इसके पौधे को लगा सकते हैं, लेकिन इसके पौधे को लगाने के दो तरीके होते हैं, एक बीज के जरिए, दूसरा कलम के जरिए, और उसमें भी आपको नर्सरी दोनों ही तरीकों में तैयार करनी पड़ेगी। मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप लोग इसकी नर्सरी तैयार कीजिए कलम के जरिए। आप इसकी कलम लाइए, 15 सेंटीमीटर की कलम होगी, उसके अंदर दो आंख होनी चाहिए मिनिमम। जिस कलम के अंदर दो आंख मतलब दो बड जिसके अंदर हैं, वो कलम आप जो है कुछ ऐसे पॉलीथीन लीजिए, मिट्टी भरकर, वर्मी कंपोस्ट भरकर उनके अंदर लगा दीजिए और इसे कुछ दिन के लिए तैयार होने दीजिए। जब ये नर्सरी तैयार हो जाएगी, यानी ये पौधे जो हैं ये जड़ें जमा लेंगे, तो इन पॉलीथीन से निकालकर इन्हें जो है आप खेत में लगाइए। खेत में लगाने का तरीका क्या होता है, इनका लाइन से लाइन की जो दूरी है वो रखनी है 3 फीट और पौधे से पौधे की जो दूरी है वो अपने को रखनी है 1.5 फीट। इसके अंदर जब लगाएंगे आप तो लगाने के बाद आपको इसमें सिंचाई करनी है, पानी देना है, और उसके बाद में आपको एक हफ्ते तक हर तीसरे दिन पानी देना है। और जब ये पौधे अच्छे से मिट्टी के साथ जुड़ जाएं तो उसके बाद में आपको महीने में एक बार, जो गर्मी का महीना है उसमें महीने में एक बार, और सर्दी में पानी देना ही नहीं है। हाँ, हल्का मॉइस्चर रखने के लिए जब पौधा छोटा है उस टाइम आप मल्चिंग कर सकते हैं, और वो भी किससे, पराली से, यानी जो भूसा होता है, चावल की फसल का भूसा हो या फिर आपका जो गेहूं की फसल का भूसा है, वो इसके पौधों के आसपास में थोड़ा डाल दीजिए। पानी की इससे ज्यादा आवश्यकता रहती नहीं है। अब रही बात कि कोई खाद डालनी है क्या, अगर आपकी जमीनें हल्की हैं यानी कमजोर जमीनें हैं तो आप उसके अंदर गोबर की खाद डाल सकते हैं, कोई फार्म का और डिकम्पोज है वो डाल सकते हैं, अन्यथा आपको कोई भी खाद इसमें नहीं डालनी, क्योंकि ये एक मेडिसिनल प्लांट है और मेडिसिनल प्लांट जो होते हैं उनके अंदर आपने अगर जहर डाल दिया, स्प्रे डाल दी, केमिकल फर्टिलाइजर डाल दिए, तो वो किसी काम के रह नहीं जाते। अब रही बात कि एक एकड़ में कितने पौधे लगेंगे, तो एक एकड़ में लगभग 9600 के करीब आपके पौधे लगेंगे। आप अगर इसे तीन बाई डेढ़ के हिसाब से लगाते हैं तो।
अब अगली बात आपको बता देता हूं कि ये जो पौधे हैं, ये यानी कि मुलेठी की जो खेती है, इसको हार्वेस्ट करने का जो टाइम है वो लगभग ढाई से तीन साल के बाद आता है। हार्वेस्ट क्या करना रहेगा, इसकी जड़ें निकालनी पड़ती हैं। और जड़ें कब निकालनी पड़ती हैं, तो जड़ें आपको निकालनी चाहिए नवंबर और दिसंबर के महीने में, क्योंकि इसके अंदर ये खास किस्म का एक एसिड होता है, उसकी मात्रा उस महीने में थोड़ी ज़्यादा होती है। अब रही बात कि मुलेठी क्या खाने पीने के ही काम आती है, जो अपन गला लगाना है, सुर लगाना है, गला खराब है तो खा लिया, तो आपको बता दूं ऐसा नहीं है। आज के टाइम में ग्रीन टी आती है, ब्लैक टी आती है, कई प्रकार की चाय आती है, तो उनके अंदर मुलेठी के पाउडर का इस्तेमाल होता है। कई प्रकार की दवाइयाँ आती हैं, आयुर्वेदिक दवाइयाँ, उनके अंदर मुलेठी के पाउडर का इस्तेमाल होता है। डिप्रेशन को लेकर हार्मोन जो है अप डाउन चले जाते हैं, उनको लेकर बहुत सारे प्रकार की, कर्टिसोल बढ़ गया उसको कम कम करना है, तो ऐसी चीज़ों के लिए मुलेठी का इस्तेमाल किया जाता है। तो कुल मिलाकर यह है कि दिसंबर के महीने में आपको इसकी हार्वेस्टिंग करनी पड़ती है। अब रहा बात कि इसका रेट क्या होता है, तो इसका रेट जो है पंद्रह हजार से लेकर पच्चीस तीस हजार तक फ्लैक्चुएट करता है। कितना ये वाला एसिड इसके अंदर है, इसी के आधार पर ये सारी चीजें तय होती हैं। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि जो ये सारा कुछ तय होता है ना, इसमें हम मिनिमम मान के चलते हैं कि पंद्रह हजार प्रति क्विंटल ये बिकेगा, ये बीस क्विंटल मिनिमम से मिनिमम हो जाता है। तो बीस हम मान के चलते हैं पंद्रह ही होगा, पंद्रह गुना में पंद्रह कर लोगे, सवा दो लाख रुपए की आमदनी है। खर्चा क्या है, खर्चा कुछ भी नहीं है, खाद तो डालनी नहीं, दवाइयां डालनी नहीं। बीमारियां क्या आती हैं, तो बीमारियां एक ज्यादा से ज्यादा बड़ी बीमारी आएगी, इसके अंदर मकड़ी का जाला लग जाता है, मकड़ी इसे खराब करती है। दूसरी बीमारी क्या आएगी, इसके पत्तों के ऊपर एक पाउडर आ जाता है, एक वो जो लंबा सा स्लग होता है वो चिपकना शुरू हो जाता है। इनको मारने के लिए आपको जो है मार्केट से कोई ना कोई दवाई खरीदनी पड़ेगी, और ये भी कई बार टेम्परेचर कारण की जो कंडीशन है उनके कारण आता है। और कहां कहां भी ये हो सकती है, तो वैसे तो इसे माना जाता है नॉर्थ वेस्ट की फसल है ये, यानी कुछ हिमालय का एरिया है, कुछ पंजाब का एरिया है, उधर होती है। लेकिन अगर आप एक चीज नोट करेंगे तो ये हर उस एरिया में हो जाती है जहां पर टेम्परेचर जो है कम से कम पांच छह डिग्री तक आता है और ज्यादा से ज्यादा चालीस पैंतालीस डिग्री तक जाता है, चालीस डिग्री तक जाता है। वहां पर हर पूरे भारत के हर उस एरिया में हो जाती है जहां पर जमीन में फंगस की दिक्कत नहीं है, पानी रुकता नहीं है, हर उस जगह में हो जाती है। और इसकी खेती में खर्चे बहुत कम हैं। अब मैं आपको एक एडवाइस और दे देता हूं, अगर आप इसकी खेती करना चाहते हैं तो भारत के अंदर कई प्रकार के इंस्टीट्यूट हैं, इन इंस्टीट्यूट से संपर्क कीजिए और इन इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों से बात कीजिए और उसके पश्चात ही आप इस मेडिसिनल प्लांट की खेती कीजिए। और भारत के अंदर इस्तेमाल होने वाली ज्यादातर आयुर्वेदिक दवाइयों के अंदर इसका सबसे बड़ा योगदान है, इसलिए आप इसकी खेती कर सकते हैं। खैर दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और देखते रहिए ABC India.